हेलो एबरीवन वेलकम तो नॉलेज़ प्रस इस वीडियो में आज हम लोग 24 दिन 2020 के करेंट अफेर को देखने जा रहे हैं जो कि बेस्ट हो करा डिफरेंट नुज पेपर से तो आए शूरू करते हैं आज का ये वीडियो तो सबसे पहला नुज यहां पे कि इंडिया चाइन टो कूल डाउन एलेसी टेंशन तो चाइना भी पीछे हटने को राजी हो गया है और एलेसी टेंशन को कम करने के लिए इंडिया और चाइन दोनों जो है यहां पर तयार हुए तो पहला नुज यहीं पे था कि बोथ कंट्रीज एग्री टुडिटेल टॉक्वेरें कॉप्स टो इंडिया जो पकिस्तान को दोना को बोला कि अपना अपको कम कर लो हाफ कर लो कहां पर तो है कमीशन में तो पहले तो यहां पाई गुन्स का progressive सब्सक्राइब जो कभी न गाउन इस नहीं तो याद रखे चाहीं जितने भी कंट्री है उनमें से दो कंट्री तो है जो कभी भी अंग्रेज का पार्ट नहीं था फिर भी कॉमन्वेल्ट का हिसा है अपने मन से कोई भी चाहे तो कॉमन्वेल्ट की सदस्ता ले सकता है लेकिन कॉमन्वेल्ट से मेनली वही कंट्री है दो कंट्री छोड़ करके जो कभी न कभी अंग्रेज के अंदर रहे थे त तो नहीं पिर भी आज कॉमेंट का हिसा है तो यहां पे कॉमेंटर बढ़त हां लग भूलत यहां पे हाई कमीशनर और दहां पे नहीं होता है उसको अंबेस्टर तो दोनों एक्वल का यह उपर एक नीचे का पोस्ट है दोनों उक्वल का पोस्ट बस नाम स्चेंज हो जाता है कि जैसे कोई कॉमन वेल्थ वाले कंट्री में जाता है वही पोस्ट ऐसा नहीं कि दोनों में से कोई उपर एक नीचे का पोस्ट है दोनों को लेवल का पोस्ट बस नाम चेंज हो जाता है कि जैसे ही कोई Commonwealth वाले country में जाता है वही आदमी लो मतलों सेम पोस्ट का अदमी तो उसको पाकिस्तान में हमारा ही कमीस्टर आपना नमबर पकर लीजिए ठीक है नमबर आधा कर लीजिए सबसे पहले क्या हुआ कि 31 माई को इंडियन गवर्मेंट के द्वारा दो पकिस्तानी हाई कमीशन को वहां के जो तो कुछ ओफीसर थे उनको कहा गया कि आप जासूसी कर रहे है इसलिए आप परसोना नन ग्रांटा हुए ठीक है यह देखिए जैसे वोग्षेल होता क्या है कि यह यह पाइब कोई दूसरे कंट्री का डिप्लोमेट है डिप्लोमेट को एक वियना कंवेंशन नाइंटी इसक आप आप डिप्लोमेट को सजा नहीं दे सकते इसा कुछ पावर निया गया है स्यूए नैनिटिन सिक्ट्वन का वियना कंवेंशन ने इसमें कहा गया क्या है कि जैसे मालीजी कि पाकिस्तान कोई कहाई में ओफिसेर हां पर है जो है उसके हाइप कमीशन में रहता मतलश्य दिपलोमेटिक इंडिया में है यहां पर कोई गलत काम करता जैसे किसी को धका मार देता है या फिर कोई चोरी करता है या फिर किसी भी तरह का यहां पर ऐसा काम करता जिसमें उसको पनिश्मेंट होगा तो इंडिया के पास दो अप्शन है या तो पकिस्तान गुवर्मेंट से पर्मिशन मांगे कि आप पर्मिशन कीजिए कि हम इस पर कानूनी करवाई करेंगे अपने कंट्री के ही साब से दूसरा यह नहीं तो पर्सोना ना गरांटा डिकलेर कर दें मतलब आप उस कंट्री को बोल दिए आप यहां से चले जाए अपने कंट्री चले जाए उस कंट्री को रिपोर्ट कर देंगे कि आपका ओफीसर है अब हमारे कंट्री बरहने लाएक नहीं इसके पर दूसरे अफिसर भीजिए तो नॉर्मली सेकेंड वाला अप्सन होता है क्योंक हम यहां पर जासूसी कर रहा है आप हमको इंडियन गवर्मेंट के रूल के हिसाब से करवाई करने दीजिए दूसरा ऑप्सन क्या था कि इसको परसुन नंगरांटा घोसित करके इसको देश से बाहर निकलवाया जा तो इंडिया दूसरा रास्ता अधिकांस्ता दूसरा र अरेश्ट नहीं अरेश्ट यहां पर क्यों नहीं कर सकती यह जर्श करने के पहले बताया जाता है कि हमने अरेश्ट किया है यहां पर रखे हुए है और उसके पास मतलब कि एक चुरियों बदला लेना चाहता था जो 31 माई को इंडिया के दोरा किया गया तो उसके पास कुछ बनाने को कहानी रहा नहीं तो जूटा कहानी बनाए कि यह लोग केस में सामिल थे ट्रेफिक रूल को तोड़े थे और इनके पास से फेक करेंसी मि बिला है ठीक है तो उसके बाद से इंडियन गवर्मेंट जो दोनों स्टाफ को इंडिया बुला ली उसको छोड़े हाला कि उसके साथ मार पीट किया गया तो मार पीट करना जो है सरासार गलत था वियाना कर्वेंशन का लंगन था तो इसी के फल सवरूप मतलब कि उसी को इंडियन गवर्मेंट कहा है कि मतलों कि हम अपने स्टाप को आधा कर लो ठीक है ऐसा पहले भी हुआ था जब 2001 में अटेक वह था पारलेमेंट पर उससे में ऐसा किया गया था ठीक है कि अश्टाप को आधा कर लिया गया था दोनों तरब से तो यह था इस निए तो यहां बीषक के दिप्लोमेट को पावर की सी मिलता है यहां पर पर किसकों कोले रहने हैं जैसे पर रहने जितने भी अपर डिविजन कलर्क है या फिर कोई एसिस्टेंट है पिर किसी भी पोस्ट पर है ठीक है वहां पर यदि ड्राइबर भी है इंडिया के तरफ से जो इंडिया नमेश्टर का गाड़ी चलाता है और वह तो डिप्लोमेट है उसका परिवार भी उसके साथ मेरा था तो उसको इंडिया का जमीन माना जाता है इंडिया का टरिट किया जाता है यहां पर जो भी नियम कानून लागू होगा वह इंडियन गवर्मेंट के नियम कानून भी फतलौ से लागू होगा लेकिन यहां पर एकस्टन के है कि यहां पर जी Ch माना जाता है इंडिया कानून होते है नियम कानून होते है भी इन गवर्मेंट के होता है जिस navy हो भी है उस कंट्री के स्टाप के दोरा दिया जाएगा ठीक है तो जैसे पाकिस्तान के इंडिया में तो उसके बाहर जो पहरेदार खड़े होते हैं जो भी सिपाही वहां पर उसके सुरक्षा करते हैं इंडियन गुवर्मेंट के होते हैं ठीक है बढ़ते हैं दुसरे सिंपरियम कोड निकाल जाते हैं लगत होते हैं उसके बड़े बाल भद्र होते शुती है निको पुरी टेंपल यहाई गया और सुस्य असाट चलता है तेट था इसनी उसे अभी यहां पर देख सकते हैं सारे लोग को मास्क यहां पर दिया गया उसके अलावे सेनिटाइजर के छिड़काओं किया गया था पूरे राथ यातरा पे फायर मेन के द्वारा फायर जो फायर ब्रिगेड़ होता है ट्रॉली जिसमें पानी भर आता उस कि अगे को रॉना वायरे से लडने के लिए और धंगर ऑफ इसन परमिसर ना बटेटा प्रवाइट कि यहां है से बोल शकते हैं तोस लोग खूस हो रहे कि रमड़वा को बैन लगा देगा और नहीं लगां गया उसको बैन नहीं बोलते उसको रहुलेट उसको बैन नहीं दोबाई बेच रहा है यह बोल करके कि से कुरोना ठीक हो जाएगा तो सरकार जीमेबारी बनता है कुसका चेक करें कि सही में ठीक नहीं ठीक होगा तो जो लोग खूस हो रहा है उनके लिए एक मतलों कि बुरी ख़बर जल नहीं आएगा यह तो लगेगा नहीं इस पे ठीक है तो आयूस लेंस राम्दित आयूस मंत्रा लेका यूस का फुल फॉम याद रखिएगा यह फॉर योगा यूपर यूपर यूनानी एस पर सिधा एच पर हम यूपर ठीक है नेक्स यहां प मतलों कि पर्मानेंट वीजा या फिर ऐसे बोल सकते जिसके सहारे आप वहां पर रह सकते जैसे कई तरह के वीजा होते हैं ऑ फटीक है और ऊपिजद करेंगे किया है याल विजा उसको बोलते जो इंट्रा कमपनीं ट्रांस्फर होते हैं एस टू बिढ़ना अगरीकश्रा असे विज असको होता है शुछ इसको कहते जो वर्किंग क्लास जो अस्किल्ड रेवर है तो उसको येच्वर भी बीज़ा दिया तो माली जै कि कोई आदमी है वो हुल्डर है इसके पहत वो सुरू में तुरोब करना पड़ेगा तो उसके बाद फिर सह सूरु से अपलाई करना पड़ेगा तो इस तरीका से चलिए का कुछ रूल है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर कर दता है और यहां तो आप लिए कर सकते हैं तो यह बीजा पर रहने वाले प्रियेट को भी एड़ कर सकते लेकिन वीजा पर रहे हैं आप उस पीरियोड को वहां पर काउंट नहीं कर सकते हैं तो बहुत सार मतलों कि एक साल में एक तरह से बोल सकते कि बहुत काफी कारगर वीजा सावित होता है मल्टी परपस भीजा हो जाता है इसलिए इस पर काफी ज्यादा भीड होता है तो यूएस का कोटा है कि 85000 को ठीक ह इसके लिए जो अमेरिका में ही पढ़ा है जैसे माली जी कोई इंडियन आदमी अमेरिका में पढ़ा है अमेरिका से ग्रेजुएट है तो उसको एक वर भीजा में 20,000 के अंदर छूट मिलेगा मतलों कि 85,000 में से 20,000 ऐसे लोगों को दिया जाएगा जो अमेरिकन ग्रेजु इंडियरेक्ली पचासी हजार आदमी को बोल सकते जिसमें 20,000 वह इंक्लूड़ेड है एक वन वी बीजा ग्रांट किया जाता है ठीक है तो पूरे दुनिया से पचासी हजार तो एक्ट्वली इसमें एक्ट्वली होता क्या है कि जैसे एक साल में लगवग और हाई लाख क् करते हैं कि हमको अमेरिका में जाकर के काम करना है तो फिल्वा पर लॉट्री निकाला जाता है लॉट्री सिस्टम के तुरू देखा जाता है ठीक है और 85,000 को चूच किया जाता है ठीक है लेकिन अब यहां पे ऐसा कुछ इसके लिए रूल चेंज किया रहा है कि लॉट्री अब यहां पर मतलब कि रहा है कि हम एक्स्ट्राइब को रखेंगे जो चेक करेंगे कि क्यों ज्यादा एक्स्ट परियेंस्ट है तो उसकूल पहले बीजा ग्रांट किया जाए गा ठीक है इसके तहट इंडियन को काफी फैदा होता था पचासी हेजार में लगभग ते ताल कभी कभी तो चुनावे मुदा भी हो जाता है ठीक है हलांकि उतना ज्यादा बंदा नहीं बन पाता है लेकिन कुछ लोग मुदा उठाते जरूर है जो इसके जनकार लोग है ठीक है तो यहां पे एक नया बीजा एचफ फॉर विजा एक है तो मान लिजे कि किसी आदमी को एक लड़का को मिला है या को मिला है ठीक है किसी एक आदमी को मिला है तो पहले यह गए आपने अमेरिका यह चाहता है कि हमारा परिवार है मतलब कि इसका जो भी है भी पलस इसका जो C,D बाल बच्चा होगा ठीक है उसको भी इंडिया मतलों कि अमेरिका ले आए तो उसको क्या करना पड़ाएगा BCD के लिए IT4 बीजाई शुकरवाना पड़ेगा ठीक है एच पॉर बीजाई शुकरवाना पड़ेगा जो लोग प्पर एकाम मत्व जाते है मिरिक बाहर काम नहीं कर सकते बार किसी तरह कर और सकते एक मत्तभ कि छोटे से लेकर किसी लेवल के जय ही जाता है इसलिए मतलों काम करना हैं इसलिए서 नहीं पड़ेगा और एस फोर विजा पर जाने पर वाद वहां पर काम नहीं मिलता है ठीक है तो इसके बारे में काफी डिटेल में आगे हम लोग इधर देखते हैं तो यहां पर निवस्ता कि कंट्री ऑफ और जिन मस्ट जी एम पॉटल जी एम पॉटल के तो गोवर्मेंट इमार् निवस्ति कवा वाई करता नहीं है तो उसी तरह से जीह पोटल मैं नियम है कि कंट्रीं और जीन का कशोग करना था कि कहा पर समान बना है सका यहां पर क्या हkil का स्पेसल कीचन स्कीम फ़र फूर फूर भी लॉंचि राजस था जिसको इंद्रा रसोई के नाम से जाना गया था इसके पहले इसी ऐसा ही एक संती के से जिसका नाम थे अनपुर्णा रसोई जो दिसम्बर दिसम्बूर में बंद से अर्ट रप में किया गया था यांट रूफोर कर सकते हैं तो इस तरीके सो वहां भी है तो डिफरेंट अश्टेट में महराष्ट्रा में इस तरीका को चालू किया गया है कुछ दिन पहले बिहार में भी चालू हुआ था लेकिन बंद कर दिया गया और बिहार में एक ही जगा बटना में चालू हुआ था उभी एक जगा चालू हुआ था तो काफी भीड के कारम उसको बंद कर दिया गया लेकिने सब जो स्कीम है अन्ना केंटीन हो गया या पी रन पूर्ना योद्ना हो गया फिर इंद्रा रस होई आएगा यह लगभग स्ट महराष्टा के एक जगा है स्ब्सक्राइब गाऊं है अग्राथे में गाओं है था अधार में छिवर्ट मैं यह वहां पे महार कम्योटी के कुछ लोग तहीं पहले माराथा के पास गए कि एंग्रेजों के साथ है तो हम भी शवoirром कर लिजे हम ही लड़ने को तयार है थो मायराधा के दो है और दूरह जित गए है ठीक है मतलव की जो भी उससे में के एंसेस्टर थे बादादा जो भी थे उसे में लड़े थे उन्रेज के तरफ तो अग्रेजो की ज landfill कंजन मनाते हैं क्छली एहां पर इक बनाये गहां कुछ है संबल टाइब का बनाये था ठीक है तीस पर वहाँ के कुछ जो मराठा सपोर्टेड़ लोग हैं मतलब जो राइट विंग वाले लोग है कहने को मतलब कि जो वहाँ पर मराठा से ज़्यादा प्यार करते हैं ठीक है ऐसे लोग थे तो उनके द्वारा यह दलील दिया गया कि आप जो सेलिबिरेट कर र इतना इसको गरीब बना दिया आप उसके जीतर का जैस्ट मनाते तो गलत बात है ठीक है तो इसी पर बहस होते हुए वहां पर हिंसा हो गया काफी बढ़ा मतलब की हिंसा करूप ले लिया और वहां पर काई फी लोगों के जान गई थी मतलब 2018 में उसके 200 साल के इंवर्सरी मना ना दिया नहीं साहिए ने ट्राइस्तरा पुलिस को एप पूछे है तो सुपरीम ट्रोट की हम स्रॉप कर दए-गणार के लिए है अब नहीं दे ँख व्याइन को खेट करीब के अंतल पूछट सेंटर से जबाब क्यों कर देने के लिए प्याइश को आपको हम हम सब्सक्राइब को यह मतलब कर सा तीछ के अटमकर पॉरीट पर प्पीस तो एक जाम परपस यह नहीं था बस यहां पर फुछ थोड़ा सा चंबा लागा तो यह तो आ गलती से ब्रडर्टर करके इंडिया और इंडिया उसको पसंद आ गया इंडिया में ही रह गया यहां का वो सिटिजन बन गया ठीक है आप यहां उसके परिवार को देख सकते हैं पूरा दम सट फूल पैंट में लगता है कि इंडिया नहीं परिवार बन चुका है इंडिया आपट एक्सिडेंटली क्रोसिंग इंडियन टेरिट्री 1963 में उधर से लड़ रहा था और मतलब नाच्छा बात नहीं है तो लड़ना अच्छा बात नहीं है टूटी-फूटी हिंदी में बोला कि लड़ना अच्छा बात नहीं है इस नोट अगूर थिंग कम टूएन एग्रिमेंट आगे है तो पिपल लिवरेशन आर्मिक करप से लड़ता था मिश्टर वांग अरुमाचल प्रदेश में अभी रहता जनवरी 1963 में आया था ठीक है और तो यह था इसके बारे में ठीक है तो याद रखे है कि ऐसा भी अभ 25 साल तक सर्व किया था 35 साल तक सर्विस में रहा था उसको डी कमिशन किया गया सर्विस से ठीक है तो उसको त्रिवांद पुरा में यहां पर फेरवल पार्टी दिया गया आगे बढ़ते सीबी टू कीच फॉर्मर मनिपूर सीम इन इंबेजमेंट के सो मनिपूर के जो कि मनिपूर में बीजेपी के गवर्मेंट थी गट बंदन की सरकार से ठीक है और काफी कम मार्जिन से मतलों गवर्मेंट चलने का मतलों कि जो रिक्वाइड सीट था जीतना सीट चाहिए सरकार चलाने के लिए उसे एक या दो सीट ज्यादा था तो यहां पर क्या है कि इए विजेपी की गवर्मेंट वहां पर आ गिए खत्रे में तो अक्रामी बोसिंग की बोल रहे थे कि कर वाया जा टेस्ट करवाया ठीक है फ्लों टेस्ट मतलों कि सरकार को फीन से बहुमत सबित करने के लिए लिए गवर्णर के दौर तो यहां पे मतलों कि मनिपूर में जो भी पॉलीटिकल क्राइसिस चल रहा है उसके बारे में तो अभी आप केस है सीटके से kosid क्विज करते हैं कि मतलब होता है कि दोनों तरब से क्वेश्चन पूछा जा उसको क्विज बोलते हैं ठीक है तो यह आप यूज किया कि फॉर्मर मनिपूर सीम इंवेजलमेंट के सब्सक्राइब लिखा हुआ है कि उनके साथ सीविज क्विज खेल लेते हैं लेते हैं तो सीविज आता है मिनिस्ट्री पर्सोनल पब्ली गिरिवांसे पेंसन के तहता है इसको चल रहा था उसमें जो मिलिटरी के लिए सप्लाइब हो रहा था उसमें काफे ज़्यादा धानली का खवर आ ठीक है तो उसी धानली को रोकने के लिए इस तरीके का एक तरह से बॉडि बनाया गया तो इसका नाम रखा गया तहद दिल्ली अस्पेशल पूलीस इस्टेबलिस्मेंट एक्ट के तहद है 1946 में स्थाप्ला किया एक फॉर्मल बढ़िया से और इसका हेट को रखा गया निव दिल्ली में ठीक है तो दिल्ली स्पेसल पूलिस से अपना पावर करता है यह सब्सक्राइब करता है यह बनाया गया था लहोर में था ठीक है लहोर अभी पाकिस्तान में नेका सिंबॉलिक राथ यात्रा हेल्ड वीदिन टेंपल इन अहमादावाद तो जैसा कि दो तीन दिन में लोग देख रहे थे कि पूरी में राथ यात्रा मना किया गया तो हमादावाद में भी हाई कोट माना कर दे कि हम रहेंगे ठीक है तो एक्चली इतना टाइम नहीं था लोगों के पास कि यहां पर रात के बहई चलता रहा है तील टू एम यहां पर रात के दो बहच चलता रहा लेकिन अहमादावाद हाई कोट के जैस थे और नहीं नहीं होने देंगे इसलिए आप मतलों कि मंदिन नोर्मली राथ को निकाल करके मंदिन करना पड़ता है उसी तरह से महराष्ट्रा में राणी को एक रिच्वल करना पड़ता है उसको करना पड़ता है तो उसी तरह से करने के लिए मार्केट से पैसा निकालने के लिए या फिर लोन लेने के लिए अपना कुछ उसका नियम का अनुन था उसको करने परंगे पलड़ते हैं तो बिहार रेज कांसर्न ओवर नेपाल इस्टॉलिंग रिपेर कां बैराज सब्सक्राइब करते हैं उनके लिए ज्यादा इंपोर्टेंट हो जाता है ठीक एक त्यारी की होंगे उनको इस नदी के बारे पता होगा लाल बेकिया रिभर बाकी लोग नया सुनने में मिला होगा या फिर हो सकता है पहले से जानते हो तो याद रिखेंगा जैसे जो अभी के लिए न्यूस में आया है तो पूछने का चंक्छ इचल चाता एक लालबेकीया रिवर कहां है लाल बेकिया रिभर इंडिया और नेपाल की बॉर्डर पर यहां कIE प्वांचोसार वाहन को संथा और कंणदक से तिबत से निकलता कि टीबत तुमें कि और पे एक करता है कर दो एधंसार नहीं पूशन चैशा होता है ऋहां पे बेराज बनाया गये था चाहल शोटा स्पीड को रोकता जैसे बांद को होता है पानी को रुक देता है भी करना पड़ता है तो पहले हैंपे नॉर्मल होता दाल कि इंडिया का जोभी मेकैनिक से जोभी ऑफीचल इंजिनियर यह खा Baş कि भाइफ जाखर करते हैं था रहा है तो नेपाल को रोख दिया गया नेपाल के रोका क्योंकि असका कुछ गेट नेपाल के तरफ तरफ रोका गया और उदर बन्ह भी नहीं रहा है तो इसमें मतलख क कीश्ग की साहगा की बिहार को छो आब मिनिस्टर है संजेक कुमार उनके द्वारावी मिनिस्ट्रेश को ठीक चिठी लिखा गया विदेश मंत्राले को कि इस पर यहां पर डिसकर्स किया नेपाल के साथ ताकि हम लोग डूबने से बच जाए ठीक है तो नेपाल यहां पर कुछ ज्यादा ही आख देखा रहा है आग चास के मिंट के बीस तो फिकिया है विदेश के पाइज रहा है विदेश उसको इंडियाम के कारण बीदेश में विदेश में लोग आए कारण ऑन पम इंडेख लाया जाना तो उसको इन्डिया में बीदेश में YouTube के रẫn गया इसक आण Jew द्राइट को एंडिया गया है कि थीघर का धाल ही इन्डिया पर द्रभाइज है कि इंडिया जो है यहारकश का जो जब इमान गया था है इंडिया में तुस्से में उसको अप्रेट करने नहीं दिया एक्ट रहा है तो इसी बात को लेकर कि थोड़ा सा नराज हो गया और यहां पर ऑपरेशन को रोग दिया हाला कि फिर बात में चालू कर दिया जुलाई फर्स्ट विक तो कहा जा रहा है कि इसको जुलाई फर्स्ट विक तक यहां पर क्या बुल सकते उसको मतलब कि वहां तक भूक कर लिया गया था तो ऑडर है सट इफ्यक्टिव थर्टी डेज्व सर्विस्ट अपॉडर यह इंडिया बॉन्ट भी अलाव ट्रसाइज थर्ड और फॉर्ट फ्रेडम फ्लाइट तो कहा जा रहा है कि एक फ्लाइट तीन बार चार बार ओप्रेट नहीं कर सकता है इसके तहते बताया गया है ठीक है इंडिया के उन चार्ट इन उन जून फ्लाइट इसी को रोका गया तो यह था इस न्यूस से कि किस तरीके से इंडिया की उपर डिस्क्रिमेंटरी चार्ज लगाया है यह कोई बड़ा निवज नहीं मत्तलों कि इसमें ज्यादा टेंसर लेने में बात नहीं है मत्तलों कि गुवर्मेंट टेस्टर पर बात चित करके इसको सुल्धा लिया जाएगा जो भी यहां पर कॉंसर्ण है तो इसी के साथ आज का निवी डिसकुसन यहां पर समापत होते ह तो लाइक करें चैनलों को सब्सक्राइब करें धन्यवाद